Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams, TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, ये सीरीज नंबर 66 है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सीरीज दिए जा रहे हैं, उसको प्रैक्टिस करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, आठवीं दक्षेस खेल समारोह में सर्वाधिक पदक जीते। तो इसका सही जवाब है भारत। आठवें दक्षेस खेल यानी कि सैफ खेल में सर्वाधिक पदक कौन जीता था? भारत। और आठवां दक्षेस यानी दक्षिण एशियाई खेल, दक्षिण एशिया सैफ खेल का आयोजन कहाँ हुआ था, कब हुआ था? 1999 में काठमांडू में हुआ था। दोस्तों, आपके मन में ये सवाल आया हुआ होगा कि प्रथम सैफ खेल कब आयोजित हुआ? तो प्रथम सैफ खेल उन्नीस सौ चौरासी काठमांडू नेपाल में ही आयोजित हुआ था। एंड दोस्तों, सैफ खेलों का संचालन कौन करता है? तो एस ए ओ सी यानी साउथ एशिया ओलंपिक काउंसिल करता है, जिसका गठन उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला कॉमनवेल्थ गेम कब शुरू हुआ था? पहला कॉमनवेल्थ गेम कब हुआ था दोस्तों? 1930 हैमिल्टन कनाडा में। पहला कहाँ हुआ था? 1930 हैमिल्टन कनाडा में शुरू हुआ था पहला कॉमनवेल्थ गेम। यह भी प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर होता है। और दोस्तों, जो 21वें राष्ट्रमंडल खेल 2018 संपन्न हुआ था वह ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुआ था। और इसमें कुल भारत का स्थान तीसरा स्थान था और इसमें 26 गोल्ड, 20 सिल्वर, 20 ब्रॉन्ज, कुल 66 पदक भारत प्राप्त किया था 21वें राष्ट्रमंडल खेल 2018 जो ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट क्वींसलैंड में आयोजित हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैद्धांतिक रूप से नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान है। तो नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान क्या है? यह खेल का शैक्षिक केंद्र है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। पंजाब के पटियाला शहर में स्थित नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान है, जिसे भारतीय खेल जगत का मक्का भी कहा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि भारतीय खेल जगत का मक्का किसे कहा जाता है? तो नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान को। तो एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान कौन है? तो नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान। और सैद्धांतिक रूप से यह खेलों का एक शैक्षिक केंद्र है जिसने देश को उच्च श्रेणी के खेल प्रशिक्षक प्रदान किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा ग्रामीण खेल विकास कार्यक्रम की वास्तविक शुरुआत कब हुई? तो इसकी वास्तविक शुरुआत हुई 1970-71 में। भारत सरकार द्वारा ग्रामीण खेल विकास कार्यक्रम की वास्तविक शुरुआत वर्ष 1970-71 के दौरान की गई, जब सरकार द्वारा खेल प्रतिभा खोज छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत की गई थी। इस योजना के तहत युवा एवं प्रतिभावान छात्र छात्राओं को जो माध्यमिक स्तर पर अध्ययनरत हों, उनको खेलों के प्रशिक्षण हेतु विशिष्ट सुविधाएं प्रदान की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रैक प्रतियोगिताएं कौन सी है इसमें? तो ऑप्शन है लंबी कूद, भाला फेंक, पोल वाल्ट, मैराथन। तो दोस्तों यहाँ पे ट्रैक प्रतियोगिता मैराथन है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। एंड लंबी कूद, भाला फेंक, पोल वाल्ट फील्ड प्रतियोगिताएं हैं। ट्रैक प्रतियोगिताएं के अंतर्गत तेज गति की दौड़ें यानी 100, 200, 400 मीटर होती है। मध्यम गति की दौड़ें 800, 1500 होती हैं। लंबी गति की दौड़ें 3000, 5000, 10000 मीटर की दौड़ें एंड मैराथन दौड़। मैराथन दौड़ की दूरी जो है बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर या 26 मील तीन सौ पचासी गज होता है। एंड और लंबी गति की दौड़ों में 20 किमी पैदल चाल और 50 किमी पैदल चाल आते हैं। ये सब ट्रैक के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनएसएनआईएस का पूरा नाम क्या है? जैसा कि आप सबको पता है, Netaji Subhash national institute of sports. यह संस्थान पटियाला में स्थित है, जिसका स्थापना 1961 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन खेल को एशियाई खेल में पहली बार किस वर्ष में सम्मिलित किया गया? तो उन्नीस सौ बासठ में, ऑप्शन नंबर ए एशियाई खेलों में सबसे पहला पहली बार शुरू किया गया था।
शामिल किया गया था। एंड दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन संघ यानी इंटरनेशनल बैडमिंटन फेडरेशन की स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस में की गई थी एंड भारतीय भारत इस संघ का सदस्य उन्नीस सौ अड़तीस में बना। नेक्स्ट है, बैडमिंटन तथा टेनिस जैसे खेलों के लिए कौन सी प्रतियोगिता उपयुक्त है? दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है, चुनौती यानी चैलेंज टूर्नामेंट बैडमिंटन और टेनिस जैसे खेलों के लिए आयोजित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों, यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू कप क्रिकेट से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। एंड दोस्तों, जवाहरलाल नेहरू से कई कप एंड ट्रॉफियां हैं जिसमें बहुत कंफ्यूजन होता है, जैसा कि जवाहरलाल नेहरू कप क्रिकेट से संबंधित है, जबकि नेहरू ट्रॉफी हॉकी से संबंधित है और नेहरू गोल्ड कप तथा या नेहरू कप फुटबॉल खेल से संबंधित है। एंड दोस्तों, Ashes, Irani trophy, twenty twenty world cup, champion trophy आदि क्रिकेट की प्रमुख टूर्नामेंट हैं। Next question, lady Ratan Tata cup प्रतियोगिता किस खेल से संबंधित है? तो यह किससे संबंधित है? हॉकी से। ठीक है, हॉकी से संबंधित है। अन्य हॉकी के टूर्ना प्रतियोगिता कौन कौन है? विश्व cup, champion trophy, Rangaswamy cup महिला से संबंधित है, जबकि ये लेडी रतन टाटा कप महिला से संबंधित है। Indira gold cup, Beighton cup, Asia cup, Aga Khan cup, Azlan Shah cup, Dhyanchand trophy आदि इसकी प्रमुख ट्रॉफियां हैं। एंड दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजलन शाह कप प्रतियोगिता संबंधित है, तो किससे संबंधित है? हॉकी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2010 में पुरुष हॉकी चैंपियनशिप विश्व कप कहाँ आयोजित किया गया था? तो यह भारत में आयोजित किया गया था। इसमें ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में जर्मनी को दो तीन से पराजित किया था और विश्व कप खिताब जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व कप फुटबॉल कहाँ आयोजित किया गया था? तो प्रथम विश्व कप फुटबॉल कहाँ आयोजित किया गया था? तो यह उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में आयोजित किया गया था। तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए उरुग्वे सही हो जाएगा। एंड दोस्तों, 2018 में जो फीफा विश्व कप हुआ था, विश्व कप फुटबॉल हुआ था, वह रसिया में हुआ था। इक्कीसवां फीफा वर्ल्ड कप 2018 रसिया में हुआ था एंड बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप 2022 होगा दोहा कतर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा देश है जिसने विश्व कप फुटबॉल टूर्नामेंट की दो बार मेजबानी की थी? यहाँ ऑप्शन दिया है फ्रांस और ब्राजील, मेक्सिको और इटली, जर्मनी और जापान, अर्जेंटीना और मेक्सिको। तो दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन सही हो जाएगा, फ्रांस और ब्राजील, मेक्सिको और इटली। ए और बी दोनों फुटबॉल टूर्नामेंट की दो बार मेजबानी की है। जैसे कि फ्रांस 1938, उन्नीस सौ अंठानवे में, ब्राजील 1950, 2014 में एंड मेक्सिको 1970, 1986 में और इटली 1934, 1990 में पार्टिसिपेट किया था, मेजबानी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस टीम ने एक मैच में अपने विपक्षी टीम के विरुद्ध हॉकी के इतिहास में सबसे अधिक गोल दागे थे? तो भारत थे, भारत ने। और भारत ने 1932 लॉस एंजल्स ओलंपिक में अमेरिका को 24-1 से पराजित कर विश्व रिकॉर्ड बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेडियम जो इरविन एम्फी थिएटर के नाम से जाना जाता है, तो कौन सा स्टेडियम है जो इरविन एम्फी थिएटर के नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रीय स्टेडियम दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षेस खेलों का आयोजन सर्वप्रथम कब हुआ? तो दक्षेस खेल या सैफ खेल का आयोजन सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौरासी काठमांडू नेपाल में हुआ था। उन्नीस सौ चौरासी काठमांडू में हुआ था। यानी दोस्तों दक्षेस यानी SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation, देशों के मध्य भाईचारे, शांति और सद्भावना में अभिवृद्धि के निमित्त दक्षेस खेलों का आयोजन होता है। इसको सैफ खेल भी कहा जाता है, साउथ Asian games. इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौरासी में काठमांडू में हुई थी। अभी तक कुल बारह बार इन खेलों का सफल आयोजन हो चुका है और फरवरी 2016 के संपन्न हुआ था बारहवें दक्षिण एशियाई खेल गुवाहाटी में, शिलांग में। ऐसे भारत ने कुल 308 पदक प्राप्त किया था, भारत का प्रथम स्थान था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? यानी स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौरासी में। कब हुआ था? 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना हुई थी, ये तो वही क्वेश्चन हो गया दोस्तों। यहाँ पे भी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को भारतीय खेल प्राधिकरण यानी स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया साई की स्थापना हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय, नेक्स्ट क्वेश्चन है एस ए आई के पदेन अध्यक्ष हैं। एस ए आई यानी साई यानी स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के पदेन अध्यक्ष कौन होता है दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, खेल एवं युवा संबंधित केंद्रीय मंत्री। खेल एवं युवा संबंधित केंद्रीय मंत्री ही साई के पदेन अध्यक्ष होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में हॉकी विश्व कप टूर्नामेंट कहाँ आयोजित किया गया था? तो हॉलैंड में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में हॉलैंड में आयोजित पुरुष विश्व कप हॉकी टूर्नामेंट में कौन विजयी था? तो हॉलैंड ही विजयी था। हॉलैंड में आयोजित भी हो रहा था, हॉलैंड ही विजय प्राप्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले राष्ट्रीय खेल का आयोजन किस शहर में किया गया? तो पहले राष्ट्रीय खेल का आयोजन नई दिल्ली में किया गया, यानी स्वतंत्रता के बाद पहले राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी नई दिल्ली ने की, जबकि ओलंपिक की तर्ज पर पहला राष्ट्रीय खेल उन्नीस सौ पचासी में दिल्ली में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला खेल उत्सव किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो उन्नीस सौ पचहत्तर में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर को अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष के रूप में मनाया गया था। इस अवसर पर भारत सरकार ने महिलाओं के लिए वार्षिक राष्ट्रीय खेल उत्सव प्रारंभ करने का निर्णय लिया था। इस, इसका उद्देश्य अधिक संख्या में महिलाओं को विभिन्न स्तर पर खेल गतिविधियों में शामिल करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक नए वर्ष के प्रथम दिन कौन सा ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट प्रारंभ होता है? प्रत्येक वर्ष के प्रथम माह में होना चाहिए दोस्तों, यहाँ पे प्रथम दिन कहाँ है? प्रत्येक नए वर्ष के प्रथम माह में कौन सा ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट प्रारंभ होता है? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन से शुरू होता है और सबसे लास्ट में यूएस ओपन होता है। तो शुरुआत कैसे होता है? सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर फ्रेंच ओपन, फिर विंबलडन ओपन, फिर यूएस ओपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन में कितने वर्ष बाद थॉमस कप और उबेर कप टूर्नामेंट आयोजित होता है? तो दोस्तों थॉमस कप और उबेर कप दोनों दो, दो वर्ष के अंतराल पर होता है, दो वर्ष बाद। थॉमस कप की शुरुआत उन्नीस सौ उनचास में हुआ था और उबेर कप की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था।
और थॉमस कप उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ बयासी तक तीन वर्ष पर आयोजित हो जाती थी, होती, होती थी और उन्नीस सौ चौरासी से यह प्रत्येक दो वर्ष पर आयोजित की जाती है थॉमस कप। जबकि उबेर कप उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ इक्यासी तक तीन वर्ष पर आयोजित की जाती थी। उसके बाद वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से यह प्रतियोगिता थॉमस कप के साथ प्रत्येक दो वर्ष पर आयोजित की जाती है, यानी कि थॉमस कप और उबेर कप दोनों टूर्नामेंट दो वर्ष बाद आयोजित किए जाते हैं। इसमें से दोस्तों थॉमस कप पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता है और उबेर कप महिलाओं की अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन प्रतियोगिता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपके लिए समझ आए होंगे। दोस्तों सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।